ते औरबल सुपरीम कोड़ संजी केस में ओडर के वात हिनन जी कोगनीजन्स का पो फोरन तां बेल एप्लिकेशन दे डिसाइड कनदा इनन जी करें ऐसां जी ट्राइल ले जो का अच्टे नवदी सागिवा सिर्फ इनन जो कोगनीजन्स ते वा अनका पो पहले एप्लिकेशन कि चेलिंज कर राजी हैं तो सर्दारी निजाम इसका उठाब कोगनी जहें नखर में चाहो था आथा असान पर इसाब इपर्ट वर्ताय आया असा जो कम यहाँ आशा मजलूमा य। आशा ही है य। चाहँआ लेकेशने प्लिस जिलाह सभी ता पुलीस चाह करदार रहा पुलीस इस पी साब कमर रजा जिसका पगल पब्लिकली अनॉस्मेंट करें वहां जे विचमें धरने में चाहिए तो मुथ्टे सिंद गवर्मेंट परेशरा आए जी साब सुप्रीम कोड में करें जेको ताम मीडिया वानन पान रिपोर्ट किया जम सबस्क्राइब तो पुलीस जो ना जायज वहां कि इन्शाला इंशाला में पुरूमीद हूं जितने हमारे पास सबूत हैं गवाहे तो यह जागीरदार सरदार जो वडेरे हैं जो मुलविस हैं मेरे वालिद मेरे दादा और मेरे चचा की कतल केस में तो इनको हम सलाकों के अच्छे भी जरूर देखेंगे और इनको फासी के फंदे तक लेके जाएंगे यह हमारा अजब में सबको पता है कि जो स्यासी लोग होते हैं उनके साथ पुलीस का क्या रवया होता है तो पुलीस तो इनकी कमदारी करने में लगी थी इवन अभी मैं काऊंगी अभी जो सि कर दिया कोड़ ने यही कहा कि पुलीस ने हैंने करकर कि पिर भी वही चालान जिसको उन्होंने क्लियर कट करके पेश किया जिस चालान में उन्होंने एक सरदार को बुरहान जिसका नाम है उसको 169 में रिलीस किया एक को 497 कॉलम 2 में रिलीस किया तो उसके बाद आप देखें कि कोट ने इनकी बेल एप्लिकेशन जो थी वो रिजेक की कहा कि बुरहान चांडियों की बेल एप्लिकेशन करके कोट ने यही ओडर किया कि इसको ज लाफ फैसला दिया है और अलहम्दलिल्ला हम पूर अमीद हैं पाकिस्तान की अद्लिया से तब यह स्टेज था जब हाइकोड ने इनको जॉइन किया तब यह लोग जागिरदार सरदार जो है वह उन पे इतना प्रेशर हुआ कि वह कंप्रमाइस की तरफ आए रीसेंड़ी अ आमने हाथ सरदार खुद को जमीनी खुदा समझते हैं यह समझते हैं कि यह चलते फिरते जलम सित्म करेंगे यह चलते फिरते लोगों को मारेंगे तो हम उनको बताना चारें कि हम नहीं डरेंगे और इस केस में शुरू में तो आपको पता है एफायर तक नहीं काटी जा र डर भी सकते थे हम वही वक्ता कि हमें डराया जाता हम जुक जाते हम बिक जाते पर हमने इसा नहीं किया हम कल अपने घर से स्टार्ट करेंगे कि एंटी फ्यूडिलिजम डे हम 17 जनवरी को मनाने की तजवीज बेश करें कि यह हम पहले शुरुआत हमें अपने घर से करूंगी मेरे जो स्ट्रगल के साथ ही हैं उनके साथ मैं एंटी फ्यूडिलिजम डे कल 17 जनवरी पर मनाने जा रही हूं और उसके इलावा फिर हम इसक हम क्यों खड़े हैं जागीरदारों के जलम किसी से ढखे चुपे नहीं हैं आपको पता है रिसेंटली नाजिम जोख्यों को कितनी बेदर्दी से मारा गया फैमी दास्याल को किसे मारा वो भी फिटल लोड से और ये कोई आम या मजाग बात नहीं कि 70 फीसद सरदार और जा पर बैठें और मैं यह अहद कर रही हूं यह अजम कर रही हूं आज से कि मैं एक बुक जो है लिखूंगी सरदारों और जागीरदारों की जो है जो जो जुम कर रहे हैं उन पर जिसका नाम जो हम कहेंगे कि फ्यूडल क्राइम से क्राइम्स जो हैं हम उन पर लिखेंगे औ और ये बुक हम हर इदारे में देंगे और हम ये युएन तक पहुचाने की कोशिश करेंगे के युनाइट नेशन इस पे जो है अपना कदम उठाएं और हमें फूडलिजम से आजाद कराया जाए जिस बुक में हम सरदारों के जलम सित्म जबर के खिलाफ लिखेंगे और उस बुक में जो है हम ये भी लिखेंगे कि फूडलिजम क्यागेंज क्यों खड़े होना जरूरी है और उसको शिकस कैसे हम दे सकते हैं